आपको बता दें, बंगाल के तट से टकराने वाला है तूफान रेमल। कोलकाता समेत कई इलाकों में तेज बारिश लगातार हो रही है। समंदर में 1.5 मीटर ऊंची लहरें उठने की आशंका है। पश्चिम बंगाल के तटीय इलाकों में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। सेना ने भी मोर्चा संभाल लिया है। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें भी लगातार मौके पर पहुंची हैं। लोगों को सुरक्षित ठिकानों पर पहुंचाया जा रहा है। रेमल बंगाल से आज मिडनाइट में टकराएगा। बांग्लादेश में भी भारी तबाही लेकर आएगा। रेमल तूफान को लेकर तैयारियां की जा रही हैं। आज अलर्ट जारी हुआ है, रेड अलर्ट पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश में जारी हुआ है। तटीय इलाकों में खासतौर से सावधानी बरतनी होगी। रैनिक दत्ता संवाददाता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रैनिक, अभी फिलहाल क्या अपडेट है?
देखिए, आईएमडी की तरफ से जो कहा जा रहा है कि पश्चिम बंगाल का जो सागर द्वीप है, वो सागर द्वीप से अभी करीब 200 किलोमीटर दूर है ये जो चक्रवात तूफान रेमल। और वो रेमल का जो इफेक्ट, वो इफेक्ट अभी कुछ कुछ जगह में देखने को मिल रहा है, जैसे कि कोलकाता, हावड़ा, दक्षिण 24 परगना उधर देखने को मिल रहा है। और उसके साथ साथ ही पूर्व मेदिनीपुर का जो कोस्टल एरिया है, उस कोस्टल एरिया में जो लहरें हैं वो लहरें दिखने को मिल रहा है। और ये भी रेमल का ही इफेक्ट है, जैसे कि आईएमडी की तरफ से कहा जा रहा है कि करीब 1.5 से 2 मीटर तक लहरें का ऊंचाई हो सकता है। और ऐसा ही तस्वीर में आपको दिखाऊंगा कि दीघा का तस्वीर है ये, इसमें से ही साफ है कि रेमल का जो इफेक्ट, वो इफेक्ट चालू हो चुका है। दीघा में हल्का हल्का बारिश भी हो रहा है, तेज हवाएं चलने लगा है। और जैसे कि आईएमडी की तरफ से कहा जा रहा है कि और कुछ ही समय बाद, यानी और 1 घंटा या 1.5 घंटे के अंदर ही लैंडफॉल का जो प्रोसेस, वो प्रोसेस चालू हो जाएगा ये चक्रवात तूफान रेमल का। और रेमल का ये जो लैंडफॉल प्रक्रिया ये करीब 1:30 से 2 बजे तक चलेगा। मगर लैंडफॉल के बाद ये रेमल का जो आफ्टर इफेक्ट, ये आफ्टर इफेक्ट सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आईएमडी की तरफ से जो कहा जा रहा है कि ये जो रेमल का जो गतिपथ है और उसका जो मूवमेंट है, उस मूवमेंट से लग रहा है कि उसका जो आफ्टर इफेक्ट, वो आफ्टर इफेक्ट सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होने जा रहा है। और मैं फिर से एक बार दिखा रहा हूँ आपको कि किस तरीके से लहरें उठ रहा है जो समुद्र है, वो समुद्र में दीघा का ये समुद्र तट है। और उधर से मैं आपको ये तस्वीर दिखा रहा हूँ। एक बार मैं दिखाने का कोशिश करूंगा कि प्रशासन की तरफ से कि किस तरीके का तैयारी है। प्रशासन की तरफ से जो डिजास्टर मैनेजमेंट टीम उनको तैनात रखा गया है और उनके तरफ से ये भी दिखा जा रहा है कि ये जो एरिया है, ये पूरा एरिया जो पब्लिक आते हैं इधर, टूरिस्ट आते हैं इधर, वो टूरिस्ट को हटाने का कोशिश भी इन लोगों की तरफ से किया जा रहा है।
जी
और ये जो एरिया, जो कोस्टल साइड है, सी बीच एरिया है, ये सी बीच एरिया में कोई भी टूरिस्ट ना रहे, इसके ऊपर ध्यान है उन लोगों का। और ये बारिश में भी वो लोग देख रहे हैं कि जो भी टूरिस्ट है वो सेफली होटल में चले जाए, इसके ऊपर उन लोगों का नज़र है। और इसके साथ साथ ही वो लोग ये भी देख रहे हैं इसी टाइम में जिस तरीके का लोकल रेसिडेंस है, वो लोकल रेसिडेंस को भी वो पुलिस की तरफ से हटाने का कोशिश किया जा रहा है। सेफ शेल्टर में वो लोग लेके जा रहे हैं। और ये लोग एक बार बात करने की कोशिश करूंगा, दादा कैसा चैलेंज है आप लोगों के लिए, क्योंकि आम जो लोग हैं, जो टूरिस्ट है, उनको हटाने का कैसा चैलेंज है आप लोगों के पास?
पूरा चैलेंज है, कोई सुन रहा है कोई नहीं सुन रहा है। पूरा चैलेंजिंग में है अभी हम लोग, लेकिन टूरिस्ट है उन लोगों को, और इससे ज़्यादा हम लोग क्या बोल सकते हैं। हम लोग तो उन लोगों को बोल रहे हैं कि अभी सिचुएशन ख़राब है, आप लोग बीच में मत आइए, लेकिन कोई सुन रहा है, कोई सुन रहा है, नहीं सुन रहा है। किसी के साथ सख्ती में आ रहे हैं हम लोग, और किसी के साथ मतलब नरमी से कोई सुन रहा है, कोई सुन रहा है गर्मी से, बस यही चल रहा है।
एकदम ही जैसे आप देख रहे हैं कि जो सी बीच एरिया है, वो सी बीच एरिया में ऐसा रस्सी दिया गया है, रस्सी देकर वो सी बीच एरिया को लॉक किया गया है जैसे कोई ना आ पाए। और तेज हवाएं चलने लगा है और रेमल का जो इफेक्ट, वो इफेक्ट अभी से देखने लगा है। जैसा कि आईएमडी की तरफ से कहा जा रहा है कि 11 बजे से लेकर इनका जो लैंडफॉल है, लैंडफॉल का प्रक्रिया चालू होगा। लैंडफॉल के टाइम में 135 किलोमीटर मैक्सिमम इनका विंड स्पीड हो सकता है।
जी
और इसको ये पूरा सिचुएशन को देखते हुए नबान्नो की तरफ से एक कंट्रोल रूम ओपन किया गया है, जिस कंट्रोल रूम में खुद ममता बनर्जी, सीएम ममता बनर्जी खुद ये पूरा सिचुएशन के ऊपर मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और उसके साथ साथ ही हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है उनको बोला गया है कि ये जो सिचुएशन के ऊपर नजर बरकरार रहे।
बिल्कुल रैनिक, न केवल राज्य सरकार की ओर से तैयारी की जा रही है बल्कि केंद्र सरकार ने भी मीटिंग की है।
और उसके साथ साथ
प्रधानमंत्री मोदी ने अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी की है। एक बड़ी जानकारी मिल रही है, बंगाल में तूफान की दस्तक से पहले अलर्ट जारी हो गया है। सुरक्षित जगह पर करीब 1 लाख लोगों को पहुंचा दिया गया है। चक्रवात को देखते हुए एनडीआरएफ की 14 टीमें तैनात कर दी गई हैं। चक्रवात से सुंदरबन भी प्रभावित हो सकता है। कई ऐसे जिले हैं जहां पर रेड अलर्ट जारी हुआ है, कई जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है। मॉनिटरिंग लगातार की जा रही है। रैनिक हमारे साथ हैं। रैनिक, तैयारियां जबरदस्त तरीके से की जा रही हैं, लेकिन भीषण हवाओं का जो दौर है वो शुरू हो चुका है और जो तस्वीरें हैं वो बताने के लिए काफी हैं कि कितना भयावह ये तूफान हो सकता है। ऐसे में किस तरह की तैयारी प्रशासन की ओर से की गई है, राज्य सरकार की ओर से क्या अलर्ट जारी हुआ है, क्या निर्देश दिए गए हैं?
एकदम देखिए, राज्य सरकार की तरफ से जो भी कोस्टल एरिया है और जिस जिस जगह में इस तूफान का इफेक्ट आ सकता है उसी जगह से जो सिक्योर जगह नहीं है, जो डेंजर जोन है, उस डेंजर जोन से जो विलेजर्स है उनको हटाया गया है। करीब 1.5 लाख के ऊपर लोगों को अभी सेफ शेल्टर में ट्रांसफर कर दिया गया है। जैसे कि राज्य सरकार की तरफ से जो साइक्लोन सेंटर तैयार किया गया है, वो साइक्लोन सेंटर में करीब 1.5 लाख के ऊपर लोगों को ट्रांसफर कर दिया गया है। और उसके साथ साथ ही जो इमरजेंसी सर्विसेज है उनको भी तैनात रखा गया है और जो डिजास्टर मैनेजमेंट टीम और उसके साथ एनडीआरएफ का 14 टीम को मौजूद रखा गया है। और सबसे महत्वपूर्ण है दो जगह जिसका हम जिक्र कर रहे थे, जिस जगह में लैंडफॉल होने वाला है वो दक्षिण 24 परगना और उसके साथ साथ ही पूर्व मेदिनीपुर, ये दोनों के ऊपर सबका नजर है। और इसी जगह में जो कोस्टल साइड है और टूरिस्ट स्पॉट भी है, और ये एक चैलेंज है प्रशासन के लिए कि टूरिस्ट स्पॉट से टूरिस्ट को हटाया जाए और जो कोस्टल एरिया है उधर से जो विलेजर्स है, जो रेसिडेंट्स है उनको हटाया जाए, और वही काम किया जा रहा है। और आप देख ही सकते हैं कि तेज हवा चालू हो चुका है, जो लहरें वो लहरें उठ रहा है, जो समुद्र में जो लहरें वो लहरें भी तेज हो रहा है। और इसके साथ साथ ही मैं आपको दिखाने का कोशिश करूंगा कि ये जो पूरा सिचुएशन, ये सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए पुलिस प्रशासन की तरफ से भी माइकिंग किया जा रहा है। एकदम मेरा सामने आप देख सकते हैं कि किस तरीके से माइकिंग कर रहे हैं, प्रशासन की तरफ से माइकिंग किया जा रहा है। और बार बार से जो सतर्कता, वो सतर्कता दिखाई दे रहा है। और प्रशासन की तरफ से ये भी नजर दिया जा रहा है कि ये सिचुएशन में कोई भी टूरिस्ट या कोई भी विलेजर्स बाहर ना आए, और ये सिचुएशन में पूरा जो ये एरिया है, इस एरिया को खाली करना एक सबसे बड़ा चैलेंज था और वो चैलेंज को ही अभी वो लोग पूरा कर रहे हैं।
जी
और बार बार से माइकिंग का जो प्रोसेस, वो माइकिंग का प्रोसेस भी वो लोग कर रहे हैं। और जो टूरिस्ट है वो टूरिस्ट को बोला जा रहा है कि 135 किलोमीटर।
बिल्कुल, मिडनाइट में क्योंकि ये तूफान हिट करने वाला है, इसलिए पहले से तैयारियां हो रही हैं और जबरदस्त जो इंतजाम है वो यहाँ पर किए जा रहे हैं। आपने तस्वीरें दिखाई, बहुत शुक्रिया रानिक, अपना खास ख्याल आप रखिए। फिलहाल के लिए शुक्रिया, आगे भी आपसे अपडेट्स लेंगे।